क्यों चलती है हवा? मौसम चाहे गर्मी का हो या सर्दी का, हवा हमेशा बहती है, लेकिन गर्मी के मौसम में इसकी गति तेज हो जाती है। आखिर क्यों और कैसे चलती है हवा? आइए आपको बताते हैं कि हवा क्या चीज़ है। हवा ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य कई गैस वेपर्स और धूल के कणों का मिश्रण है। जब पृथ्वी का कोई स्थान सूर्य के तापमान से गर्म होने लगता है, उस स्थान की वायु भी गर्म होने लगती है। तापमान बढ़ने के कारण उस स्थान की वायु फैलती है, जिससे उसका घनत्व डेंसिटी कम हो जाता है, यानी गर्म हवा हल्की हो जाती है। हल्की होने के कारण हवा वायुमंडल में ऊपर उठने लगती है। परिणाम ये होता है कि उस क्षेत्र में हवा का दबाव कम हो जाता है। हवा के इस दबाव को संतुलित करने के लिए अधिक दबाव वाले ठंडे स्थानों से भारी हवा इस स्थान की ओर बहने लगती है। इसी को हवा का चलना या बहना कहते हैं। हवाओं की गति पर पृथ्वी के अपने अक्ष धुरी पर घूमने का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इस कारण पछुआ हवा पैदा हो जाती है। पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने के कारण ही उत्तरी गोलार्ध में हवाएं दाएं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में बाएं ओर विचलित हो जाती है। हवा की दिशा पहाड़ों की उपस्थिति से भी प्रभावित होती है। पहाड़ हवा की दिशा की गति में अवरोध पैदा करते हैं, जिससे उसकी दिशा में परिवर्तन हो जाता है।